Hello friend, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे सेम और aalu ka chokha. हाँ, सेम आलू का चोखा हम बनाएंगे। जैसे कि सेम का सीज़न बहुत ही ज़्यादा चल रहा है, आपको मार्केट में तरह तरह की सेम मिलती है ना, सेम को बीन्स भी कहते हैं। तो कई प्रकार की आपको मार्केट में ये मिल जाती है। तो सब्जी से हम बोर हो जाते हैं, इसलिए मैं चोखा बना के आज तैयार करूँगी। सब्जी खा खा के बोर हो जाते हैं। ये देखिए मैंने इनको तोड़ लिया है, ये बड़ी सी होती है। एक एक बीन्स में यानी कि एक सेम में मैंने तीन पीसेस किया है। तो इसको निकालना छीलना कैसे होता है, इधर साइड से आप ऐसे तोड़ेंगे और इधर साइड निकाल देंगे और इधर साइड वाला इधर से तोड़ेंगे तो निकल जाता है, सूत की जैसे निकल जाएगा, ये साफ़ हो जाता है। इसी तरीके से मैंने इसको तोड़ लिया है और मैंने एक पानी से धो लिया है। यहाँ पे ले रखी मैंने पांच आलू, पांच देखिए मीडियम साइज़ के आलू ले रखी है। आप कम ज़्यादा कर सकते हैं सेम के हिसाब से, आलू के हिसाब से, और कितने लोग हैं आप उस हिसाब से ले सकते हैं सब्जी को। और मैं आपको दिखा देती हूँ क्या चाहिए हमें। यहाँ पे लिया मैंने चोखा बनाने के लिए दो टमाटो, और यहाँ पे ये प्याज ले रखी है मैंने इतनी बड़ी सी, और एक मिर्च ले रखी है, और यहाँ पे एक इंच का टुकड़ा अदरक का लिया है, और यहाँ पे पाँच से छः कलियाँ लहसुन की ले रखी है, नमक और ये हरी धनिया। और मैं आपको बता देती हूँ कि इसे मैंने अभी बॉईल नहीं किया है। इसे बॉईल कैसे करना है वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ। हम प्रेशर कुकर ले लिए हैं। अब हम इसमें डालेंगे सबसे पहले ये आलू, सारे आलू को हम डाल देते हैं कुकर के अंदर, और फिर उसके बाद हम डालेंगे ये सेम को। सेम को सारा हमने प्रेशर कुकर के अंदर डाल दिया है। अब हम इसमें डालेंगे पानी। पानी आप ज़्यादा ना डालें, इतना डालें कि सेम बस आपको दिखने लगे। देखिए जैसे मैंने पानी डाला है, आपको इतना ही पानी डाला है, क्योंकि बॉईल होने के बाद बहुत ज़्यादा पानी सेम में आ जाता है, इसलिए हमें इतना ही पानी रखना है। अब हम डाल देते हैं थोड़ा सा इसमें नमक, और अब लगाएंगे हम प्रेशर कुकर में ढक्कन और इसे हम पकने के लिए चढ़ा देते हैं। सेम और आलू को हमने प्रेशर कुकर में डाल के चढ़ा दिया है। अब इसमें हम दो सीटी लगाएंगे, अच्छे से सेम और आलू बॉईल हो जाए। दो सीटी आने तक हम इनको पकने देते हैं। तब तक हम चोखा के लिए मसाले बनाकर तैयार कर लेते हैं। हम इनको पीस कर तैयार करेंगे। ये मिर्ची और ये ले लेते हैं अदरक, और ये लहसुन ले लेते हैं हम, और इतनी धनिया हम ले लेते हैं, और इतनी धनिया हम ऊपर से चोखे में डालेंगे, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और धनिया, लहसुन, मिर्ची, अदरक को हम पीस लेते हैं। इनको मिक्सी जार में आप डाल के दरदरा सा पेस्ट बनाएं, चाहे तो आप अच्छे से इनका पेस्ट बना लें। और साथ में हम ये नमक को भी पीस लेते हैं। प्रेशर कुकर से सीटी आ रही है, एक सीटी आ चुकी, दूसरी सीटी का हम वेट करते हैं। दूसरी सीटी आ जाएगी, उसके बाद हम प्रेशर कुकर को उतार के अब हम फ्लेम को ऑफ़ कर देते हैं, दूसरी सीटी भी आ चुकी है। प्रेशर कुकर को हमने ठंडा होने के लिए रख दिया है और ये देखिए, हमारा पेस्ट बनकर तैयार हो गया है लहसुन, मिर्ची, अदरक, धनिए का। अब हम जब तक प्रेशर कुकर हमारा ठंडा होगा, तब तक हम ये दोनों टमाटो, एक प्याज और ये बारीक धनिया कट कर लेते हैं ये सारी चीज़ों को। अच्छे से हमें कट करना है। टमाटो और प्याज, धनिया को हमने कट कर लिया है। देखिए बारीक बारीक कट करना है हमें और प्रेशर कुकर भी हमारा ठंडा हो चुका है। हम बाहर निकाल लेते हैं सेम और आलू को। अब हम अपने प्रेशर कुकर को खोलते हैं और ये देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से बॉईल हो गया है आलू और सेम। इनको हम बाहर निकाल लेते हैं। आलू और सेम को हम इस तरीके से छान के निकालेंगे। एक बाउल नीचे रख लिया है मैंने और ये इस टाइप की थाली रख ली है। और अब हम प्रेशर कुकर को उठाएँगे और इसके ऊपर आलू और सेम को सारा पलट देते हैं। सारी आलू और सेम को हमने छान लिया है। अब हम ले लेते हैं ठंडा पानी। ये ठंडा पानी है और एक आलू ऐसे उठाएँगे। सारी आलू को एक एक ऐसे उठाते हुए हम ठंडे पानी में डाल देंगे। इससे क्या है, आलू हमारी जल्दी से ठंडी हो जाएगी और हमें छीलने में आसानी होगी। और इसका पानी हम निकल जाने देते हैं सारा और आलू को हम छील कर तैयार कर लेते हैं चोखे के लिए। आलू को हमने देखिए छील कर तैयार कर लिया है, इनके कवर को हमने उतार दिया है और सेम भी हमारी अच्छी तरीके से ठंडी हो गई है। तो सारी सेम को हम हाथ से ऐसे उठा के हाथ को अच्छे से आप वॉश कर लें, अच्छे से धुल लें हाथ को, ऐसे ही हम एक बाउल में सारी सेम को रख लेते हैं। बाउल में सारी सेम को हमने निकाल लिया है, एकदम अच्छी तरीके से ठंडी है। आप जब भी चोखे को बनाएँ तो अच्छे से हाथ को धुल लें चोखा बनाते समय। सारी आलू को हम बाउल में डाल देते हैं और इनका हम चोखा ऐसे तैयार कर लेते हैं, हाथ से बनाना है, क्योंकि आप अगर किसी चम्मच से बनाएँगे तो अच्छे से ये बन नहीं पाएगा चोखा। आप इसको फ्राई अगर करना चाहते हैं तो कर लें, लेकिन ये एकदम सब्ज़ी बन जाएगा, फिर चोखे वाला टेस्ट नहीं रह जाएगा। हमें हाथ से ही इस तरीके से देखिए, ऐसे मसल मसल के चोखे को तैयार करना है। ऐसे ही हम चोखा तैयार कर लेते हैं। चोखे को देखिए अच्छी तरीके से हमने मिक्स कर लिया है सेम और आलू को। अब हम इसमें मिला देते हैं ये जो हमने धनिया और लहसुन मिर्ची अदरक का पेस्ट बनाया था, इन्हें हम अच्छे से ऐसे मिलाएँगे स्पून से। अब हम इसमें मिलाएँगे ये कटे हुए टमाटो। और मैं आपको एक बात बता देती हूँ, अगर आप जब तुरंत चोखा बनाएँ, तुरंत खाने के लिए तैयार हो, तभी आप प्याज को डालें, वरना प्याज को डालेंगे ना तो चोखा आपका ख़राब हो जाएगा कुछ टाइम के बाद। तुरंत खाना हो तभी आप चोखा बना के सारे कुछ डाल लें, सा, सारा कुछ कट करके आप रख लें और जब आपको खाना हो तो फटाफट से मिलाएँ, अच्छे से हम मिला देते हैं। धनिया को हम अभी नहीं डालेंगे, साथ में हम डाल देते हैं ये मस्टर्ड ऑयल, ये राई का तेल है। आप राई के तेल से जब चोखा बनाएंगे तो बहुत अच्छा बनकर तैयार होगा, लेकिन आप ज़्यादा ना डालें, थोड़ा सा ही डालें।
नमक हम इसमें नहीं मिलाएँगे क्योंकि धनिया, लहसुन, अदरक, मिर्ची को जब हमने पीसा था ना, तब हम मिला के रख दिए थे, इसलिए हम नहीं मिलाएँगे। अच्छे से मिला देते हैं। अब हम डालेंगे इसमें ये कटी हुई हरी धनिया और चोखा हमारा बनकर तैयार है एकदम खाने के लिए। मैं आपको बता रही हूँ कि फ्राई नहीं करना है। अगर आप फ्राई कर देंगे तो ये पूरी सब्ज़ी बनकर तैयार हो जाएगी। इसलिए इस तरीके से जैसे मैं आप, आप आपको आज चोखा बनाना बता रही हूँ ना, आप उस तरीके से चोखा एक बार ज़रूर ट्राई करें। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और सेम हरी सब्ज़ी ये तो हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है। तो आप एक बार ज़रूर इस तरीके से चोखा ट्राई करें और मेरे कमेंट बॉक्स में मुझे बताएँ कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा और आपका चोखा किस तरीके से बनकर तैयार हुआ, कितना स्वादिष्ट बना। तो अगर आज की वीडियो मेरी आपको पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को आप फटाफट से लाइक करें। मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साइड में दिए हुए बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें और लाइक कमेंट शेयर जरूर किया करें। तो अगले वीडियो के साथ मैं आपसे फिर मिलती हूँ। धन्यवाद।